हेलो मेरे फूडीज़ Cookified with Rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी छह अलग अलग तरीके की केक की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है। ये छह केक ना हम बिना oven के बनाएंगे और बिना अंडे के बनाएंगे। मुझे ना बहुत से कमेंट आते हैं कि मैं bhagone mein cake बनाना बताऊं और kadai mein cake बनाना बताऊं। तो आज इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगी कि tandur mein cake kaise बेक करते हैं, bhagone में और kadai mein kaise बेक करते हैं, वो सब मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और बटर पेपर के साथ हम cake ko kaise banate hain या फिर बिना बटर पेपर के हम cake ko kaise banate hain वो भी आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो आइए जल्दी से रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करूंगी tutti frutti cake की रेसिपी। तो मैंने यहाँ पर लिया है भगोना। अब इसके अंदर डाल देंगे एक कटोरी ऑयल। ऑयल मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल, इसके अंदर ना कोई भी फ्लेवर नहीं होता है। डालेंगे इसके अंदर एक कटोरी पीसी हुई चीनी। आपको मीठा कैसा पसंद है उसी हिसाब से ना आप इसके अंदर चीनी डाल सकते हैं। और अगर आप इसके अंदर साबुत चीनी डालोगे ना तो वो अच्छे से नहीं घुल पाएगी, इसीलिए आप इसके अंदर पिसी हुई चीनी का ही यूज़ करें। अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप रिफाइंड ऑयल की जगह ना बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये tutti frutti cake ना बहुत ही फ्लफी बनता है और खाने में तो पूछिए ही मत कितना टेस्टी होता है। जैसे ब्रिटानिया का केक आप बाहर से लेके आते हैं ना, बिल्कुल वही टेस्ट इसमें होता है। तो इसे तो हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डालेंगे इसके अंदर दही। दही मैंने यहाँ पर लिया है आधी कटोरी। आप घर का बना हुआ फ्रेश दही भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे भी ना हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही को भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। और ये लिया है मैंने मैदा। मैदे को मैंने छान लिया है और मैदा है एक कटोरी। अगर ये छोटी कटोरी के हिसाब से नापेंगे ना तो ये मैदा है दो कटोरी। अब डालेंगे इसके अंदर बेकिंग सोडा, डालेंगे बेकिंग पाउडर। और बेकिंग पाउडर मैंने यहाँ पर लिया है आधी छोटी चम्मच। अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें नहीं है ना तो आप इसकी जगह इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये लिया है मैंने maayka का Custard powder जो कि है वनीला फ्लेवर में, और ये है eggless. और इसका जो प्राइस है ना वो है थर्टी सेवन रुपीज़ और ये है सौ ग्राम का। और इसका लिंक ना मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आपके पास Custard powder है तो आप इसके अंदर डाल लीजिए, अगर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब डालूंगी मैं इसके अंदर एक चम्मच Custard powder. अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप केक के अंदर येलो कलर चाहते हैं और आपके पास Custard powder नहीं है ना तो आप Custard powder की जगह येलो फूड कलर भी डाल सकते हैं। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो चम्मच को अच्छे से साफ कर लेते हैं और विस्कर से इसे मिक्स करना शुरू करते हैं। लेकिन ये तो सारा विस्कर के अंदर ही भर गया था। तो अब इसके अंदर हम डाल देते हैं दूध और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। लेकिन जब आप इसके अंदर दूध डालोगे ना तो पहले तो आप इसे आराम से ही मिक्स करना, क्योंकि तेज़ ये आपको मिक्स करने देगा नहीं।
और बैटर ना अभी भी गाढ़ा है तो उसके अंदर मैं थोड़ा सा दूध और ऐड करूँगी और फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। केक जो फ्लफी और जो स्पॉन्जी बनता है ना, वो सारा इस बैटर पे ही डिपेंड करता है। आपको ना ये बैटर अच्छे से ही फेंटना है। इसके अंदर ना बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अगर लम्स रहेंगे ना तो केक अच्छे से नहीं फूलेगा और अच्छे से नहीं बन पाएगा। ये देखिए बैटर कितना चिकना हो चुका है ना तो अब इसके अंदर हम डालेंगे tutti frutti. तो मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी और ये ली है मैंने tutti frutti मिक्स। ये भी ना मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ की है। अगर आपको ये पास के मार्केट में मिल जाता है तो आप वहाँ से ले सकते हैं। और इसका जो प्राइस है ना वो है फोर्टी फाइव रुपीज़। इसका लिंक भी ना मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अब कटोरी के अंदर हम डालेंगे एक चम्मच मैदा। अब डाल देंगे इसके अंदर कलरफुल सी और ये कितनी अच्छी लग रही है ना tutti frutti. अब इसको हम डाल देंगे मैदे के अंदर। आपको केक के अंदर tutti frutti ज़्यादा चाहिए या फिर कम चाहिए उसी हिसाब से ना आप इसके अंदर डाल सकते हैं। अब हम tutti frutti को मैदे में अच्छे से कोट कर लेंगे। तो इसे हमने अच्छे से कोट कर लिया है। अब इसे हमें छानना है। तो हम लेंगे एक कटोरी और उसके ऊपर रख देंगे छन्नी। अब tutti frutti और मैदा जो हमने मिक्स करा है ना उसे छन्नी में डालकर इस तरह से छान लेंगे। tutti frutti थी वो छन्नी के अंदर रह गई है और जो मैदा है वो कटोरी के अंदर रह गया है। तो जो tutti frutti है उसे हम निकाल लेंगे दूसरी कटोरी में और ये कितने अच्छे से कोट हो चुकी है। अभी सारी tutti frutti हम डाल देंगे बैटर के अंदर। अगर आप tutti frutti को ऐसे ही डाल दोगे ना बिना कोट करे हुए तो वो एक ही जगह ज़्यादा चिपक जाएंगी, पूरे केक में वो अच्छे से नहीं फैल पाएगी। तो बैटर को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और मैं इस केक को बनाऊंगी हार्ट वाली शेप में। अगर आपके पास ऐसा हार्ट वाला शेप नहीं है ना तो आप इस तरह से सर्कल में भी ले सकते हैं, स्क्वायर में भी ले सकते हैं। आपको ये जिस भी शेप में बनाना है ना आप उस शेप में इसको बना सकते हैं। अब मोल्ड के अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और इसे ना पूरे मोल्ड पर अच्छे से फैला देंगे। तो पूरे मोल्ड में हमने अच्छे से ऑयल लगा दिया है। अब लगाएंगे इसके अंदर बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है ना तो आप बटर पेपर की जगह मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए कि बटर पेपर की जगह मैदे से कैसे करना है, क्योंकि दूसरे केक की वीडियो में ना मैं आपको यही बताऊंगी। बटर पेपर को हमने लगा दिया है। अब बैटर को ना हम एक बार और मिक्स कर लेंगे। अब बैटर को हम डाल देते हैं केक मोल्ड के अंदर। भगोने के अंदर ना थोड़ा बहुत लगा रह जाता था, उसको भी ना हम अच्छे से साफ करके मोल्ड के अंदर डाल देते हैं। तो सारा बैटर हमने डाल दिया है मोल्ड के अंदर। अब दो से तीन बार ना हम मोल्ड को इस तरह से पटकेंगे। अगर इसके अंदर बबल्स होंगे ना तो वो सारे टूट जाएंगे। तो अब इसे गार्निश कर देते हैं कलरफुल सी tutti frutti से। अगर आपके पास tutti frutti नहीं है तो आप इसके ऊपर चेरी लगा सकते हैं, चॉकलेट लगा सकते हैं, स्प्रिंकल लगा सकते हैं। tutti frutti को हमने डाल दिया है मोल्ड के अंदर और इसे मैं बेक करूंगी तंदूर के अंदर। और तंदूर के अंदर बेक करना ना बहुत ही इजी है। अगर आपके पास तंदूर नहीं है ना तो आप केक को किसी में भी बेक कर सकते हैं, कुकर, कढ़ाई, भगोना किसी में भी, सभी में केक अच्छे से बेक हो सकता है। अब तंदूर के ऊपर ना जो जाली लगी हुई है उसके ऊपर रख देंगे हम मोल्ड को। तंदूर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे बेक हो जाने देंगे।
बीस मिनट बाद देखते हैं तो केक फूलना शुरू हो चुका है तो हम ना इसे दोबारा से ढककर रख देते हैं ताकि और भी अच्छे से बेक हो जाए। एक घंटा हो चुका है और ये देखिए केक कितने अच्छे से बेक हुआ है ना। केक को बाहर निकालने से पहले ना हम इसे चेक करेंगे केक अंदर से बेक हुआ है या नहीं। तो मैंने लिए है यहाँ पर टूथपिक और ये देखिए टूथपिक ना एकदम साफ़ निकल रही है मतलब केक अंदर से अच्छे से बेक हो चुका है। अब मोल्ड को हम बाहर निकाल लेते हैं और इसे ना हाथ से मत पकड़ लेना क्योंकि ये बहुत गर्म है, किसी कपड़े से ही पकड़ के आप इसे बाहर निकालना। ये केक ना बहुत ही फ्लफी बना है, मैं ना आपको दिखा भी रही हूँ और ये देखिए ये ना अभी बहुत गर्म है, इसलिए मैं इसको ना अच्छे से टच नहीं कर पा रही। अब केक को ठंडा हो जाने देते हैं। केक हल्का ठंडा हो चुका है तो अब केक को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो मैंने ना सिर्फ़ इस तरह से बटर पेपर को पकड़ा ही था और केक अपने आप ही बाहर निकल के आ गया है। केक ना केक टिन में बिल्कुल भी नहीं चिपका है, बहुत आसानी से ये बाहर निकल चुका है और केक टिन भी ना बिल्कुल साफ़ है। केक को प्लेट में रख देते हैं और बटर पेपर हटा देते हैं। और अब तो क्रिसमस आ रहा है और ये केक ना आप क्रिसमस पे ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा और जो उसका टेस्ट है ना वो भी बहुत लाजवाब है और ये बहुत ही स्पॉन्जी बना है और ये कितने अच्छे से बेक भी हुआ है। एक बार ना आप भी इस tutti frutti cake को ज़रूर ट्राई करना, आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। तो अब मैं ना आपको केक काट कर भी दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसा बना है। काटने में भी ना बहुत सॉफ्ट है, बिल्कुल भी टाइट नहीं है और अंदर से देखिए कितना अच्छा बेक हुआ है ना और tutti frutti भी कितनी अच्छी लग रही है इसके अंदर। इसे देखकर ना बच्चे भी बहुत खुश हो जाएँगे और वो किस वजह से खुश होंगे क्योंकि इसके ऊपर ना tutti frutti है और बच्चों को ना ऐसी चीज़ें बहुत पसंद आती है। तो tutti frutti cake बनकर तैयार हो चुका है। अब बना लेते हैं हमारा दूसरा केक जिसे हम बनाएँगे oreo biscuit से। मैंने यहाँ पर लिए हैं oreo biscuit और उसका प्राइस जो है ना वो है दस रुपये आप कोई भी चॉकलेट वाले बिस्किट ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। अब पैकेट को खोल कर ना हम सारे बिस्किट तोड़कर डाल देंगे मिक्सर जार के अंदर। आपको ना इस केक के लिए अलग से क्रीम खरीदने की कोई जरूरत नहीं है। oreo biscuit के बीच में जो ये क्रीम लगी हुई है ना, आप इसको निकाल के एक कटोरी में रख लीजिए और जब केक बेक हो जाए तब आप क्रीम से डेकोरेट कर लीजिए। तो सारे बिस्किट तोड़कर हमने जार के अंदर डाल दिए हैं और मैंने यहाँ पे बिस्किट के पैकेट लिए हैं आठ। आप ना अपने हिसाब से बिस्किट को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। जार का ढक्कन बंद करके हम इसे पीस लेंगे। सारे बिस्किट को हमने यहाँ पे पीस लिया है और इसका ना एक फाइन पाउडर बन गया है। और अगर आपको लगता है कि इसके अंदर ना अभी भी बिस्किट रह गए हैं तो आप इसे दोबारा से चला लीजिए। और oreo biscuit ना दूसरे फ्लेवर में भी आता है, अगर आपको वो वाला फ्लेवर पसंद है तो आप उसमें भी ले सकते हैं। पिसे हुए बिस्किट को डाल देंगे हम एक bhagone के अंदर। oreo केक बनाने से पहले ना हम केक को जिसमें बेक करेंगे उसे गर्म कर लेते हैं। oreo केक को हम बेक करेंगे bhagone के अंदर तो bhagone में हम डाल देते हैं नमक। ये नमक ना मैं काफी बार यूज कर चुकी हूँ और नमक ना खराब भी नहीं होता है तो अब नमक को ना हम bhagone में इस तरह से फैला देंगे। नमक के ऊपर रख देंगे हम कटोरी। अगर आपके पास स्टैंड है तो आप स्टैंड भी रख सकते हैं। अब इसके ऊपर ढक कर रख देंगे एक प्लेट।
तो ये है हमारा देसी oven जो अब हो रहा है गरम। तो अभी इसे गरम हो जाने देते हैं, तब तक हम केक के लिए बैटर तैयार कर लेते हैं। डालेंगे इसके अंदर पिसी हुई चीनी। जब आप oreo biscuit को पीसोगे ना तो उसी के साथ आप चीनी को भी मिक्स कर लीजिए और आपको मीठा कैसा पसंद है उसी हिसाब से आप डाल सकते हैं। लेकिन बिस्किट भी ना मीठे होते हैं, इसलिए आप कम ही चीनी डालना। तो चीनी मैंने यहाँ पर डाली है तीन चम्मच, आधी चम्मच मैंने डाला है बेकिंग पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को ना हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे इसके अंदर दूध, और दूध ना मैंने हल्का सा गर्म लिया है, ज़्यादा गर्म नहीं है, सिर्फ हल्का सा ही गर्म है। आप नॉर्मल दूध भी ले सकते हैं। बैटर को ना हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे। दूध ना हमें इसके अंदर एक साथ सारा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही हम इसके अंदर दूध ऐड करेंगे। थोड़ा सा दूध और इसके अंदर डालेंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Oreo केक को बनाने के लिए ना आपको ज़्यादा सामान की ज़रूरत भी नहीं है, बहुत ही कम सामान में ना आप ये Oreo केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। फिर चाहे किसी का बर्थडे हो या फिर आपका ऐसे ही खाने का मन करे ना तो भी आप इसको कभी भी बना सकते हैं, क्योंकि इसको बनाना बहुत ही आसान है। बैटर को हमने अच्छे से फेंट लिया है और ये कितना शाइनी हुआ है ना। तो केक को बेक करने के लिए ना मैंने यहाँ पे ये वाला मोल्ड लिया है, आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। अब इसके अंदर हम लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल और चारों तरफ अच्छे से ग्रीस कर देंगे। और इस केक को हम बेक करेंगे बिना बटर पेपर के। सबसे पहले हमें ऑयल लगाना है। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे मैदा और इसे ना अच्छे से इस तरह से हिलाकर पूरे पूरे केक टिन में फैला देंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है ना तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, इस तरह से ना आप केक को बेक कर सकते हैं। बैटर को हम डाल देंगे केक टिन के अंदर और इसे ना अच्छे से साफ कर लेते हैं भगोने को। तो सारा बैटर हमने केक टिन में डाल दिया है। अब दो से तीन बार ना हम इसे इस तरह से पटकेंगे। बैटर के ऊपर हम लगा देंगे तोड़ तोड़ के oreo biscuit. अब ये तैयार है बेक होने के लिए और केक बनने के लिए। तो प्लेट को हटा देते हैं और जब प्लेट को हटाओगे ना तो आप आराम से हटाना, क्योंकि प्लेट बहुत गर्म हो चुकी है। अब केक को भी हम रख देते हैं भगोने के अंदर और वो भी ना आप बहुत आराम से रखना। और वापस से हम इसके ऊपर प्लेट ढककर रख देते हैं। प्लेट हटाकर ना एक बार चेक कर ही लेते हैं कि केक कहाँ तक पहुँचा है। और ये ना अभी बीच में से भी ठीक से बेक हुआ नहीं है तो वापस से प्लेट ढक कर रख देते हैं। प्लेट हटाकर चेक कर लेते हैं कि केक अच्छे से बेक हुआ है या फिर नहीं। तो ऊपर से ना केक अच्छे से बेक नहीं हुआ था पहले, लेकिन अब वो अच्छे से बेक हो चुका है ऊपर से भी, लेकिन अंदर से भी इसको चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो केक को मैं चेक करूंगी टूथपिक से, आप चाकू से भी चेक कर सकते हैं। तो टूथपिक के अंदर ना केक बिल्कुल भी नहीं लग कर आ रहा है, मतलब केक अंदर से भी अच्छे से बेक हो चुका है। केक को हमने भगोने से बाहर निकाल लिया है। अब चाकू से ना हम केक को इस तरह से आगे की तरफ को करेंगे। इस तरह से करने से ना केक बहुत आसानी से बाहर निकल जाता है। तो मैंने यहाँ पर ली है प्लेट। अब इस तरह से ना मोल्ड को हम उल्टा कर लेंगे। केक कितनी आसानी से मोल्ड में से बाहर आ चुका है, वो भी बिना बटर पेपर के बिल्कुल भी नहीं चिपका है। और ये कितना स्पॉन्जी केक बना है।
तो है ना कितना आसान Oreo केक को बनाना। अब आपका जब भी मन करे ना Oreo केक खाने का तो आपको बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसको बहुत ही आसानी से ना घर पे बना सकते हैं। और ये केक ना मैं आपको काट कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से भी ये कितने अच्छे से बेक हुआ है और कितना फ्लफी बना है। चॉकलेट Oreo केक भी बनकर तैयार हो चुका है। और आपको ये केक कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अब बनाएंगे हमारा तीसरा केक। ओ सॉरी, हमारा नहीं, मारी गोल्ड बिस्किट का। तो मैंने लिया है यहाँ पे मारी गोल्ड बिस्किट। जो प्राइस है वो है दस रुपये और ये ना ज़्यादा मीठा नहीं होता है क्योंकि ये आटे से बना हुआ है। और ये ली है मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट। अगर आपके पास ये वाली चॉकलेट नहीं है ना तो आप डेयरी मिल्क भी ले सकते हैं या फिर आप कोई भी अपनी फेवरेट चॉकलेट ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। तो अब इस पैकेट को खोल लेते हैं और इसके अंदर ना आपको इस तरह से चॉकलेट मिलेगी, वो भी चार। तो हमें इसमें से ना सारी चॉकलेट यूज़ नहीं करनी है, सिर्फ एक लाइन ही चाहिए। और ये ना टूट नहीं रही थी हाथों से, इसलिए मैंने इसको स्लिप पे मारा। अब जाके ये चॉकलेट टूटी है। अब इस चॉकलेट को हमें करना है मेल्ट। आप चाहो तो उसको ऐसे भी मेल्ट कर सकते हैं या फिर इसको तोड़कर भी मेल्ट कर सकते हैं। तो मैं चॉकलेट को ना इस तरह से चाकू से घिस रही हूँ ताकि वो जल्दी मेल्ट हो जाए। आप कद्दूकस भी कर सकते हैं चॉकलेट को। और ये जिस तरह से मैंने घिसी है ना, ऐसा लग रहा है जैसे हम पेंसिल को नहीं छीलते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से ये लग रहा है। चॉकलेट को हमने यहाँ पे घिस लिया है। अब इसे मेल्ट कर लेते हैं। तो भगोने के अंदर मैंने रख दिया है पानी जो हल्का गुनगुना हो चुका है। इसमें पानी के ऊपर रख देंगे हम चॉकलेट वाला बर्तन। अब इसे ना बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा मेल्ट होने में। और ये कितनी जल्दी मेल्ट होना शुरू हो चुकी है। चॉकलेट भी मेल्ट हो चुकी है। मारी गोल्ड बिस्किट का केक बनाना भी शुरू करते हैं। एक बर्तन के अंदर मैंने लिया है दूध। अब इसके अंदर डाल देंगे पिसी हुई चीनी। अगर आप दूध के अंदर ऐसे साबुत चीनी डाल दोगे ना तो वो जल्दी मेल्ट नहीं होगी, इसीलिए आप पिसी हुई चीनी का ही यूज़ करें। पिसी हुई चीनी मैंने इसके अंदर डाली है एक चम्मच। अब डाल देंगे इसके अंदर एक चम्मच कोको पाउडर। अगर आपके पास कोको पाउडर नहीं है तो आप इसके अंदर कॉफ़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और जो कोको पाउडर मैंने इस्तेमाल किया है वो है maayka का एक अटूट रिश्ता। और इस कोको पाउडर का जो प्राइस है ना वो है सिक्सटी फाइव रुपीज़। इसका लिंक ना डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहाँ से इसे ले सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इन सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब पाइपिंग बैग के अंदर डालेंगे क्रीम। अब लेंगे एक प्लेट और उसके ऊपर रख देंगे बटर पेपर को। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप इसे ले सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब दूध के अंदर डालेंगे बिस्किट और दोनों तरफ से ही ना हम इस तरह से इसे डुबो देंगे। ज़्यादा देर के लिए ना हमें बिस्किट को दूध के अंदर नहीं रखना है, सिर्फ दो सेकंड या तीन सेकंड के लिए ही आप इसे दूध के अंदर रखें और वापस निकाल के इसे बटर पेपर पे रख दें। अब बिस्किट के ऊपर हम लगाएंगे क्रीम और जो बीच की जगह खाली है ना उसके अंदर हम डाल देंगे चॉकलेट। आप बिस्किट के बीच में ना डेयरी मिल्क को मेल्ट करके भी डाल सकते हैं या फिर हर्शीज का चॉकलेट सिरप भी यूज कर सकते हैं। बिस्किट को हम फिर से दूध में डिबोएंगे और इसके चारों तरफ लगा देंगे हम क्रीम। क्रीम लगाने के बाद हम फिर से इसके ऊपर डाल देंगे चॉकलेट और इसी तरह से ना हम बाकी के बिस्किट को भी रख देंगे।
और ये बिस्किट से केक ना सिर्फ आप पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और बच्चों को सरप्राइज़ दे सकते हैं। इसको बनाना भी बहुत आसान है और जब आपका मन करे ना तब आप बनाकर ये खा सकते हैं। तो एक के ऊपर हमने सारे बिस्किट लगा दिए हैं और ये तो हमने बिस्किट की मीनार खड़ी कर दी है। अब बिस्किट के ऊपर ना हम डाल देंगे मेल्टेड चॉकलेट और बिस्किट को ना हम चॉकलेट से ही चारों तरफ से कवर कर देंगे। और ये केक जब आप किसी को खिलाओगे ना तो कोई यकीन नहीं करेगा कि ये केक आपने बिस्किट से बनाया है। ये बिस्किट केक ना खाने में भी बहुत टेस्टी है, सभी चीज़ों का ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसके अंदर, चॉकलेट, क्रीम और बिस्किट। तो बिस्किट को हमने चॉकलेट से चारों तरफ से कवर कर दिया है और कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि ये हमने बिस्किट से बनाया है। तो बिस्किट चॉकलेट केक को हमने चारों तरफ से अच्छे से कवर कर दिया है। क्रीम से हम केक को डेकोरेट कर देंगे। आप अपने हिसाब से ना केक को सजा सकते हैं। क्रीम से हमने केक को डेकोरेट कर दिया है। अब इसके ऊपर मैं लगा दूंगी कलरफुल से स्प्रिंकल। आप कोई से भी स्प्रिंकल यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। चॉकलेट को ना हम सेट होने के लिए रख देते हैं फ्रिज में आधे घंटे के लिए। आधा घंटा हो चुका है और चॉकलेट बिस्किट केक को मैंने फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और ये ना बहुत अच्छे से सेट भी हो चुका है। और मैं ये आपको काट के भी दिखाती हूँ और इसे काटने में भी ना बिल्कुल दिक्कत नहीं हो रही है, बहुत अच्छे से ये कट भी रहा है। बिस्किट की लेयर देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना। तो चॉकलेट बिस्किट केक बनकर तैयार हो चुका है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ना कमेंट में ज़रूर बताना और आप भी इसको ज़रूर ट्राई करना, आपको भी ना ये बहुत पसंद आएगा। अब बनाएंगे मैरीगोल्ड बिस्किट से केक और इसका जो प्राइस है ना वो दस रुपये है और ये ना आटे वाले बिस्किट हैं तो मीठे कम होते हैं। और केक बनाने के लिए ना मैं बिस्किट के तीन पैकेट यूज़ करूंगी। लेंगे मिक्सर का जार। अब सभी बिस्किट को तोड़ के ना हम मिक्सर जार के अंदर डाल देंगे। सारे बिस्किट तोड़ के हमने मिक्सर जार के अंदर डाल दिए हैं। अब जार का ढक्कन बंद करके हम इसे पीस लेंगे। तो बिस्किट का ना हमने एकदम फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अगर आपको लग रहा है कि इसके अंदर अभी बिस्किट रह गए हैं तो आप दोबारा चला लीजिए। अब इस पीसे हुए बिस्किट को डाल देंगे हम एक बर्तन में और दोबारा से जार के अंदर डाल देंगे हम एक पैकेट बिस्किट और इसे पीस लेंगे। और इसी तरह से हम बाकी के बिस्किट को भी पीस लेंगे। अब जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे भी पीस लेंगे और इसे भी ना पीसे हुए बिस्किट के साथ ही मिक्स कर लेंगे। आपने ये बिस्किट चाय के साथ काफी बार खाए होंगे, लेकिन एक बार ना आप इसका केक बना के जरूर ट्राई करना, आपको भी बहुत पसंद आएगा। सारे पिसे हुए बिस्किट को हमने भगोने के अंदर डाल दिया है और इसके अंदर और सामान डालने से पहले ना हम अपना घर का oven तैयार कर लेते हैं, मतलब गर्म कर लेते हैं। इस केक को ना मैं कढ़ाई के अंदर बेक करूंगी। तो कढ़ाई के अंदर हम सबसे पहले डाल देंगे नमक। अगर आपके पास oven नहीं है ना तो दिक्कत की कोई बात नहीं है, आप केक को ना किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। नमक को हमने कढ़ाई के चारों तरफ फैला दिया है। अब इसके ऊपर रख देंगे एक कटोरी। अगर आपके पास स्टैंड है तो आप स्टैंड भी रख सकते हैं।
अभी प्लेट से इसको ढककर रख देंगे और इसे गर्म होने देते हैं। जब तक हमारी कढ़ाई गर्म हो रही है ना, हम बैटर को तैयार कर लेते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले हम डाल देंगे पिसी हुई चीनी। पिसी हुई चीनी मैं इसके अंदर डालूँगी तीन चम्मच। आपको मीठा कैसा पसंद है केक के अंदर, उसी हिसाब से ना आप चीनी इसके अंदर डाल सकते हैं। जब आप बिस्किट को पीसोगे ना तो चीनी को भी आप उसी में डाल लेना, वो भी साथ में पीस जाएगी। चीनी आपको अलग से पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके अंदर मैं डालूँगी दो चम्मच कोको पाउडर। अगर आपके पास कोको पाउडर है तो आप इसके अंदर डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब डालेंगे आधी चम्मच बेकिंग पाउडर। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है ना तो आप एक सैशे इनो का डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डालेंगे इसके अंदर ऑयल। ऑयल मैंने यहाँ पर लिया है आधी कटोरी। आप ऑयल की जगह ना इसके अंदर बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। बटर को आप मेल्ट करके इसके अंदर डाल सकते हैं। और अब डालेंगे इसके अंदर पानी। मैंने यहाँ पर लिया है एक कप पानी। आप पानी की जगह ना दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और पानी ना हमें एक साथ सारा नहीं डालना है, इसीलिए मैंने इसके अंदर डाला है आधा कप पानी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें ना इस बैटर को पतला नहीं करना है, इसीलिए हमें इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके ही पानी ऐड करना है। बिस्किट से ना आप केक बहुत आसानी से बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए ना आपको ज़्यादा सामान की कोई ज़रूरत नहीं है। इस क्रिसमस पे ना आप इनमें से कोई सा भी केक बना सकते हैं। सारे ही केक बहुत लाजवाब है, बहुत ही टेस्टी है। और ये देखिए बैटर ना बिल्कुल भी पतला नहीं है, तो केक के लिए ना हमें ऐसा ही बैटर तैयार करना है। बैटर तो तैयार हो चुका है, अब केक टिन को भी तैयार कर लेते हैं। अब केक टिन के अंदर ना हम लगाएँगे थोड़ा सा ऑयल और इसे ना चारों तरफ अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आप केक को किसी भी शेप में बना सकते हैं। और अब लगाएँगे हम केक टिन के अंदर बटर पेपर। सारा बैटर हम केक टिन के अंदर डाल देंगे और दो से तीन बार ना आप इसको इस तरह से पटक दीजिए और ये चीज़ ना एकदम लेवल में आ जाएगी, देखना। और ये देखिए एकदम प्लेन हो गया है ना ये। अगर आप इसे ऐसे ही बेक करने के लिए रख देते ना तो ये केक ऊबड़ खाबड़ बेक हो जाता। तो अब इसके ऊपर मैं डाल दूँगी tutti frutti रेड कलर की। और ये केक ना हम क्रिसमस के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी सी मैचिंग तो होनी ही चाहिए ना। इसलिए रेड कलर की tutti frutti और व्हाइट कलर के हम डाल देंगे इसके ऊपर काजू। इस केक को किसी भी तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। काजू की जगह आप बादाम लगा सकते हैं। केक अब पूरी तरीके से तैयार हो चुका है बेक होने के लिए। कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है तो प्लेट हटा देते हैं। केक टिन को रख देते हैं कढ़ाई के अंदर और जब आप रखोगे ना तो बहुत आराम से रखना क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म हो चुकी है। वापस से प्लेट को ढककर रख देते हैं और केक को बेक हो जाने देते हैं। अब प्लेट हटाकर चेक कर लेते हैं और ये केक कितना अच्छा लग रहा है ना, एकदम खिला खिला सा लग रहा है ये केक। को ना अंदर से चेक करना भी बहुत ज़रूरी है कि वो अच्छे से बेक हुआ है या नहीं। तो मैं टूथपिक से यहाँ पे चेक कर रही हूँ और ये अंदर से भी ना बहुत अच्छे से बेक हो चुका है। तो केक को हमने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है, अब मोल्ड से भी बाहर निकाल लेते हैं। चाकू की मदद से ना आप केक के किनारों को इस तरह से आगे आगे को करते रहिए, इससे केक निकालने में ना आसानी हो जाती है।
इसके ऊपर रख देंगे हम एक प्लेट और इस तरह से ना इसे उल्टा कर लेंगे। और ये केक बहुत आसानी से निकल गया है। केक टिन में भी ना बिल्कुल भी नहीं चिपका है ये। तो अब बटर पेपर को भी हटा देते हैं। और ये केक ना बहुत स्पॉन्जी बना है। और अब केक को सीधा कर लेते हैं। केक ना मैं आपको काट के भी दिखाती हूँ और ये काटने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट है और अंदर से भी ना बहुत अच्छे से बेक हुआ है ये। तो मारी गोल्ड बिस्किट से केक बनकर तैयार हो चुका है। अब बनाएँगे ब्रेड से केक और केक बनाने के लिए ना हमें पहले क्रीम को तैयार करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर ली है व्हिपिंग क्रीम। अब क्रीम को इलेक्ट्रिक बीटर से हम बीट कर लेंगे। और इस क्रीम को क्रीम बनने में ना ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत जल्दी बन जाती है ये। और ये क्रीम ना पहले से ही मीठी है तो मुझे इसके अंदर चीनी डालने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। आप जब भी क्रीम को लेके आओगे ना और उसे इस तरह से बीट करोगे ना तो एक बार ज़रूर टेस्ट कर लें कि वो मीठी है या फिर नहीं है। अगर नहीं है ना तो आप इसके अंदर चीनी ऐड कर सकते हैं। और ये क्रीम ना मैंने ऑनलाइन नहीं ली है, ये क्रीम मैंने जहाँ केक मिलते हैं ना उस बेकरी से ली है। और ये देखिए क्रीम कितनी फूल चुकी है ना, हमने थोड़ा सा डाला था और ये उसकी डबल हो चुकी है। क्रीम बनकर तैयार हो चुकी है। अब आप पता कैसे करोगे कि क्रीम अच्छे से बीट हुई है या फिर नहीं हुई है? तो मैं ना क्रीम को इस तरह से ऊपर कर रही हूँ, लेकिन क्रीम बिल्कुल भी नीचे नहीं गिर रही है। एक तरीका मैं आपको और बताती हूँ, मैंने जिसमें क्रीम को बीट करा है ना, उसी बर्तन को आप उल्टा कर दीजिए और ये देखिए मैं किस तरह से पूरा इसको हिला रही हूँ, लेकिन क्रीम बिल्कुल भी नहीं हिल रही है। मतलब क्रीम अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है और मैं ना इस बर्तन को पीछे से भी मार रही हूँ ताकि क्रीम गिर जाए, लेकिन वो नहीं गिर रही है। देखा आपने, इस तरह से हमें क्रीम को तैयार करना है। अब लेंगे एक कटोरी के अंदर पानी, अब डालेंगे इसके अंदर चीनी। चीनी मैं यहाँ पर पिसी हुई यूज़ कर रही हूँ। चीनी मैंने इसके अंदर डाली है दो चम्मच। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप पानी की जगह ना दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये हम तैयार कर रहे हैं ब्रेड के लिए। ब्रेड से केक बनाना शुरू करते हैं। मैंने ली है यहाँ पर एक प्लेट और ये लिया है मैंने वाइट ब्रेड। आप ना ब्रेड के किनारों को निकाल भी सकते हैं या फिर आप ब्रेड के किनारों के साथ बना भी सकते हैं। तो मैं ना इसे ऐसे ही बनाऊँगी। इसके ऊपर लगाएँगे जो चीनी और पानी का घोल हमने तैयार करा था ना, अब वो इसके ऊपर लगा देंगे। ब्रेड से ना आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, तो फिर केक क्यों नहीं बना सकते हैं? इस ब्रेड से ना आप केक बना सकते हैं, वो भी पाँच से दस मिनट के अंदर। चीनी और पानी का घोल हमने लगा दिया है। अब इसके ऊपर हम लगाएँगे क्रीम। क्रीम ना मैंने वाइट ही रखी है, अगर आपको दूसरे कलर में चाहिए तो आप इसके अंदर चॉकलेट मिला सकते हैं या फिर फूड कलर मिला सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। थोड़ी सी क्रीम मैं ब्रेड के ऊपर और लगाऊँगी, फिर इसके ऊपर हम रख देंगे एक और ब्रेड और इसके ऊपर भी हम लगा देंगे चीनी और पानी का घोल। आप इस ब्रेड से ना अलग अलग तरीके के केक बना सकते हैं, वो भी अलग अलग वैरायटी में बना सकते हैं। लेकिन जो ब्रेड से केक का टेस्ट होता है ना, वो बहुत ही अच्छा होता है। ब्रेड के ऊपर भी हम क्रीम को लगा देंगे। आप इस क्रीम के ऊपर ना फ्रूट्स काट के रख सकते हैं, जो भी आपको पसंद है, या फिर ड्राई फ्रूट्स को भी काट के लगा सकते हैं। इसके ऊपर हम एक ब्रेड और रख देंगे और फिर से चीनी और पानी का घोल लगा देंगे। और ब्रेड से ना आप अपने हिसाब से लेयर बना सकते हैं कि आपको कितनी बड़ी मीनार चाहिए ब्रेड की। मैंने ना ब्रेड से बहुत सारे केक बनाए हैं, वो भी अलग अलग तरीके से बनाए हैं।
क्रीम को ना हम पूरे ब्रेड पर अच्छे से लगा देंगे। अब तो क्रिसमस आ रहा है, अगर आपको केक खाना पसंद है, केक बनाना पसंद है तो आप इन केक को ना ज़रूर ट्राई करना। इस केक को खाइए और सबको खिलाइए। इस ब्रेड केक को बनाना भी ना बहुत आसान है। तो चाकू से ही ना हम क्रीम को एक लेवल में कर देंगे। अगली रेसिपी मुझे किस पे बनानी चाहिए वो भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। पूरे ब्रेड पर हमने क्रीम को अच्छे से लगा दिया है। अब ये प्लेट तो थोड़ी सी ख़राब सी लग रही है, तो आप ना इस केक को दूसरी प्लेट पर कैसे रखोगे मैं बताती हूँ। सबसे आसान तरीका कि आप ना इस केक को दूसरी प्लेट पे कैसे रखेंगे। तो चाकू को ना इस तरह से केक के सबसे नीचे रख लीजिए और जिस प्लेट के ऊपर आपको केक को रखना है ना उसे रख लीजिए। इस तरह से हम चाकू की मदद से ना केक को उठाएंगे और बहुत आराम से इस प्लेट के ऊपर रख देंगे। तो है ना कितना इजी तरीका एक प्लेट से केक को दूसरी प्लेट पर रखना। क्रीम के अंदर ना मैंने थोड़ी सी चॉकलेट मिला दी थी, जिसकी वजह से ये ब्राउन कलर हो चुका है। अब केक के ऊपर ना हम इस तरह से डिजाइन बना देंगे। आप केक के ऊपर चेरी लगा सकते हैं, टूटी फ्रूटी लगा सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं, स्प्रिंकल लगा सकते हैं या फिर फ्रूट्स को काट के इसके ऊपर लगा सकते हैं। जो भी आपको पसंद है ना वैसा आप इस केक को डेकोरेट कर सकते हैं। ना कितना सिंपल और ईजी तरीका ब्रेड से केक बनाने का। तो केक के ऊपर हमने इस तरह से जालीदार तो डिज़ाइन बना दिया है। अब केक के साइड में भी हम बना देते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना, ताकि कोई भी नई रेसिपी मैं अपलोड करूँ ना तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आए। ब्रेड के किनारों पे हमने अच्छे से डिज़ाइन बना दिया है। अब इसे ना और भी डिज़ाइनदार कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर ली है टूथपिक। टूथपिक से ना हम क्रीम को इस तरह से आगे की तरफ कर देंगे और ये देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुका है। तो है ना कितना इजी टूथपिक से ही डिज़ाइन को बनाना। इसी तरह से ना हम ब्रेड के चारों तरफ डिज़ाइन को बना देंगे। ब्रेड से केक बनकर तैयार हो चुका है। तो एक बार ना आप भी इस ब्रेड से केक को ज़रूर बना के ट्राई करना, आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। अब बना लेते हैं बन से केक। जी हाँ, इस केक को ना हम बन से ही बनाएंगे और इसे बोलते हैं मीठा बन। इस बन के ऊपर ना ग्रीन और रेड कलर की चेरी लगी होती है और सबसे ज़्यादा ना ये बच्चों का ही फेवरेट होता है। जब बच्चे बन को खाते हैं ना तो सबसे पहले वो इसके ऊपर से चेरी ही निकालते हैं। ये देखिए, ये बन ना बहुत ही स्पॉन्जी है और बहुत ही सॉफ्ट है। बन को ना हम चाकू की मदद से इस तरह से बीच में से काट लेंगे। ये बन केक की रेसिपी ना यूनिक है और इजी है, थोड़ी सी अलग भी है, तो इसलिए आज मैं ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो बन को ना हमने इस तरह से बीच में से काट लिया है और उसके अंदर ना चेरी लग रही है। ना ऐसे ही करती हूँ कि बन में से सबसे पहले मैं चेरी को ही निकाल के खाती हूँ। बन के हम एक तरफ लगा देंगे बटर। अगर आपने बटर को फ्रिज में रखा है ना तो उसको बाहर निकाल के रख लीजिए ताकि इसको लगाने में आसानी हो।
बन के हमने एक तरफ़ बटर को लगा दिया है और बन के दूसरी साइड ना हम लगाएँगे जैम। जैम मैंने यहाँ पर लिया है फुल ब्लूम का। आपको जो भी जैम पसंद है ना, आप वो वाला जैम इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो आप जैम को खोल लेते हैं, बन के ऊपर लगाना शुरू करते हैं। और जैम को चाहे ब्रेड पे लगाना हो या फिर बन पे लगाना हो, थोड़ी सी दिक्कत होती है। जैम को ना मेल्ट भी नहीं कर सकते तो ऐसे ही लगाना पड़ेगा। तो फाइनली बन के ऊपर जैम भी अच्छे से लग चुका है। तो दोनों बन पे ना हमने बटर और जैम अच्छे से लगा दिया है। अब जैम के ऊपर हम लगाएँगे क्रीम। तो जैम के ऊपर हमने क्रीम को अच्छे से लगा दिया है। अब लगाएँगे क्रीम हम बटर के ऊपर। इस बन केक को ना सिर्फ़ आप पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में भी ना बहुत टेस्टी है। बन तो वैसे ही काफ़ी सॉफ्ट होते हैं और मीठे भी होते हैं। दोनों बन पे क्रीम को हमने अच्छे से लगा दिया है। अब जिस पे हमने जैम को लगाया था ना, उसके ऊपर मैं लगा दूँगी हर्शीज का स्ट्रॉबेरी सिरप। अगर आपके पास स्ट्रॉबेरी वाला सिरप नहीं है ना तो आप चॉकलेट वाला सिरप भी लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बन को ना हम इस तरह से दूसरे बन के ऊपर रख देंगे। और ये पूरा बर्गर की तरह लगा है ना, बस इसके अंदर टमाटर प्याज नहीं है, इसके अंदर है क्रीम तो आप इसको ना बर्गर केक भी बोल सकते हैं। देखने में ना काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन इसको अभी हमें और अच्छा बनाना है। चाकू से ना हम बन के ऊपर इस तरह से कटिंग कर देंगे। आप चाहो तो ये कटिंग पहले भी कर सकते हैं या फिर क्रीम लगाने के बाद भी कर सकते हैं। मैंने ना बन के ऊपर इस तरह से कटिंग कर दी है और इसके अंदर भी हम लगाएँगे क्रीम। अगर आप मीठा खाने के शौकीन हैं और मीठे में आपको केक ही पसंद है ना तो मैंने एक ही वीडियो में ना आपके लिए छः तरीके के केक बनाए हैं। ये बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है और इन केक को बनाने के लिए ना आपको एक्स्ट्रा सामान की भी कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही कम सामान में और कुछ ही मिनटों में ना आप ये केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। बन के ऊपर ना क्रीम से डिज़ाइन बना दिया है। अब इसके ऊपर भी ना मैं थोड़ा सा डिज़ाइन और बना दूँगी स्ट्रॉबेरी के हर्शिक सिरप से। इसके ऊपर लगा देंगे रेड कलर की tutti frutti. आपको जो भी tutti frutti पसंद है, जिस भी कलर में पसंद है, वो आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। ये लीजिए, बन केक बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे ना बर्गर केक भी बोल सकते हैं। प्लेट के ऊपर ना मैंने बनाया है स्माइली फेस। बन केक को खाइए और स्माइल कीजिए। आपको मेरी ये इजी से बन केक की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस क्रिसमस पे ना आप इन केक को ज़रूर ट्राई करना, सभी को ये केक बहुत पसंद आएँगे। तो अगर आपको मेरी ये छः केक की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये केक की रेसिपी कैसी लगी। अब मैं आपको मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। टेक केयर, बाय बाय। और ज़्यादा से ज़्यादा ना आप मेरी इस रेसिपी को शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ।